નમસ્કાર, સ્પાર્ક ટુડે ન્યૂઝમાં આપનું સ્વાગત છે. દર્શક મિત્રો, અનેક રાજ્યોમાં, અનેક શહેરોમાં ધર્મને લઈને કોન્ફરન્સ થતી હોય છે. જ્યારે કોઈક રાજ્યમાં કોન્ફરન્સ થાય અને Vadodara શહેરના કોઈક મહેમાન હોય કે Vadodara શહેરનો કોઈક વ્યક્તિ હોય તો આપણને સૌને ગર્વ અનુભવવાની બાબત થતી હોય છે. દર્શક મિત્રો, દિલ્હી ખાતે જ સર્વધર્મ રાષ્ટ્રીય એક કોન્ફરન્સ મળવા જઈ રહી છે અને આ જ કોન્ફરન્સમાં આપણે સૌને ગર્વ થાય તેવી બાબત એટલે કે આપણા જ Vadodara શહેરમાંથી એક નામાંકિત નામને ઇન્વાઇટ કરવામાં આવ્યું છે. તે નામ આપણને સૌને જ ખબર જ હશે અને ચર્ચિત નામ છે. જૈન ધર્મના જ ખૂબ અગ્રણી માણસ છે. મહારાજા સયાજીરાવ યુનિવર્સિટીમાં તેઓ પૂર્વ સેનેટ સભ્ય રહી ચૂક્યા છે. સાથે જ Spark Today News સાથે તેઓનો એક જૂનો નાતો પણ છે. હાલ અત્યારે જે સ્ટુડિયોમાં આપણે જે ટોક કરી રહ્યા છે, એટલે કે જે ટોક શો કરી રહ્યા છે, તે જ સ્પાર્ક ટુડે ન્યૂઝના તેઓ પૂર્વ રિપોર્ટર પણ રહી ચૂક્યા છે. મેં વાત કરવા જઈ રહ્યો છું જૈન અગ્રણી દીપક શાહની. દર્શક મિત્રો, દિલ્હી ખાતે જે એક રાષ્ટ્રીય સર્વધર્મ કોન્ફરન્સ યોજાવા જઈ રહી છે તે અંતર્ગત જૈન અગ્રણી દીપક શાહને ઇન્વાઇટ કરવામાં આવ્યા છે. सर, बहुत बहुत स्वागत है Spark Today News में।
Thank you Biren भैया।
दिल्ली स्थित एक बहुत बड़ा सर्वधर्म राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस होने जा रहा है। Sir, you are the only one person के तुमने इनवाइट करવામાં આવ્યા છે, आपको इनवाइट किया है।
जी।
सर, ये जो कॉन्फ्रेंस हो रहा है उसका मुख्य उद्देश्य क्या है?
सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस हर साल आयोजित की जाती है और सभी धर्म के लोग इसमें आके अपने विचार रखते हैं। इस बार, इस वर्ष 2550वां वर्ष है भगवान महावीर के निर्वाण का। बराबर आज से 2550 वर्ष पहले, यानी कि ईस्वी सन 540 भगवान महावीर का जन्म हुआ। 72 वर्ष की आयु में वो मोक्ष को प्राप्त कर गए पावापुरी से। उन्होंने जो जैन धर्म दिखलाया, 2500 वर्ष पुला-, पुराना ये धर्म ऐसा नहीं है, ये धर्म बहुत प्राचीन है, इनकी जड़ें बहुत है, क्योंकि भगवान महावीर वो प-, 24वें तीर्थंकर है, यानी कि इसके पहले 23 तीर्थंकर हो गए। पहले तीर्थंकर, तीर्थंकर जो आदिनाथ स्वामी है, लोग शंकर भगवान भी मानते हैं। इस पे बहुत सारी चर्चाएं होती है। जब ये राष्ट्रीय परिषद विविध धर्म की होती है तब ये सारी बातें निकल के आती है। पहले ऋषभदेव, अजीतनाथ, संभवनाथ, अभिनंदन स्वामी, ऐसे करके कुल 24वें तीर्थंकर भगवान महावीर बने। अभी वर्तमान में हम भगवान महावीर के शासन में है, तो भगवान महावीर का ये 2550वां निर्वाण दिन है। भग-, भगवान महावीर के जो निर्वाण हुआ उसको पूरे देश में कैसे मनाया जाए, तो वर्तमान गच्छाधिपति वल्लभ सूरी समुदाय के आचार्य गच्छाधिपति धर्मधुरंधर सूरीश्वर जी महाराजा, उन्होंने सभी धर्म के लोगों को इनवाइट किया है। ये जो कॉन्फ्रेंस आयोजित की है उसमें यहूदी धर्म के, मुस्लिम धर्म के स्कॉलर मौलवी साहब, जोसेफ जैसे जो फादर है ईसाई धर्म में, कामा करके जो पारसी धर्म है, ऐसे विविध जितने भी हिंदू समाज, मुस्लिम समाज, ऐसे अलग-अलग जो धर्म समुदाय है वो लोगों को इनवाइट किया गया है इसमें।
वेरी नाइस सर, इतना बड़ा एक धर्म का जब कॉन्फ्रेंस मिलने जा रहा है, वो छोटी बड़ी बात बोल नहीं सकते।
जी
Which one is a big thing? Sir, किसने आयोजन किया है? आयोजन का पूर्व विचार किसको आया पहले ही?
जी, ये जो नई दिल्ली लोधी एस्टेट में वहाँ पे एक CD Deshmukh memorial auditorium India international centre, बहुत ही बड़ा नेशनल इंटरनेशनल इवेंट इस ऑडिटोरियम में होती है। जब भी कोई नेशनल इंटरनेशनल लेवल का कार्यक्रम होता है तो इसी ऑडिटोरियम में होता है। तो यहाँ पे all, all India council for religious and peace, उसके सचिव है संजय जैन, और temple of understanding India foundation new Delhi, और शांतिनाथ आत्मानंद जैन रूपनगर दिल्ली, इन्होंने मिलके ये राष्ट्रीय सर्वधर्म कॉन्फ्रेंस परिषद का आयोजन परम पूज्य गच्छाधिपति आचार्य धर्मधीरंधर सुरेश्वर जी महाराज की निश्रा में नई दिल्ली में आयोजित किया है। ये कार्यक्रम दो दिन का है। 27 तारीख को यानी कि कल, आज मैं अभी यहां से सीधा निकलूंगा दिल्ली के लिए। कल सुबह में 10 बजे वहीं पे लोधी रोड पे लोधी एस्टेट में ये जो CD memorial, CD Deshmukh memorial auditorium है, वहां पे भगवान महावीर के जीवन के ऊपर एक बहुत बढ़िया प्रदर्शनी, उसका शुभारंभ होगा। और 28 तारीख को ये राष्ट्रीय सर्वधर्म परिषद का आयोजन किया गया है।
जी मित्रों, पहले ही आपने बताया, मैंने बताया, इसी तरह से सर्वधर्म यानी सर्वधर्म, सभी धर्म के वहाँ पे धर्मगुरु आने वाले, which one is big thing. और एक ही मंच पे ये धर्मगुरु हो गए और वो अपना अपना बयान देंगे, वक्तृत्व करेंगे, वो बहुत बड़ी बात है। जैन अग्रणी दीपक भाई शाह वो एक ही ऐसे इंसान हैं जिन्होंने कई सेवाएं की है, जैन अग्रणी भी है, महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी जो बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है उनके पूर्व सेनेट सभ्य भी रह चुके हैं। Spark Todaynews में जो यहाँ पे हम स्टू-, जब टॉक कर रहे हैं वो भी बहुत पुराने, अ, रिपोर्टर भी है। सर, Gujarat में से आपको ही इनवाइट किया है और आप वहाँ पे, अ, वक्तृत्व देने वाले, क्या कहना चाहोगे?
जी जी, ऐसा है कि ये जो विषय है जिस विषय पे ये राष्ट्रीय सर्वधर्म परिषद का आयोजन किया है, भगवान महावीर ने आज से 2500 साल पहले जो शिक्षा दी, जो प्रीचिंग किया, जो लोगों को बताया किस तरह से जीना चाहिए, तो उसका आज भी रिलेवेंस है क्या? इस विषय पे सभी धर्म के लोग अपनी अपनी मान्यताएं, अपनी अपनी विचारधारा रखेंगे। इस विषय का नाम रखा है भगवान श्री महावीर स्वामी जी के उपदेशों की उपयोगिता।
Very nice.
यानी कि आज पूरे वर्ल्ड में देखा जाए तो खूना मरकी का माहौल है, युद्ध का माहौल है, आज पूरे वर्ल्ड में सुनामी आ रही है, धरतीकंप हो रहे हैं, कोरोना जैसी महामारी आ रही है, क्लाइमेट चेंज की समस्याएं हैं, पानी नहीं मिल मिल रहा है। तो ये सारी समस्याएं जो है, उस समस्या से अगर निजात करना है, उससे उभर कर आना है, इस समस्याओं का परमानेंट समाधान ढूंढना है, तो वो भगवान महावीर ने अपनी जो उपदेश दिया है, वो उपदेश के अनुसार अगर आदमी चले बीरेन जी, तो वो अच्छी तरह से ये सारी समस्याओं से उभर कर आ सकता है।
जी,
मैं मिसाल के तौर पे आपको दो तीन ऐसे एग्जाम्पल देना चाहूंगा।
जी,
जैसे कि जैन धर्मगुरु है, हमारे जितने भी साधु साध्वी भगवंत है, वो फिर दिगंबर के हो, श्वेतांबर के हो, तेरापंथी के हो और स्थानकवासी के हो, कभी भी वो बस में मुसाफर नहीं कर सकते, कोई व्हीकल का उपयोग नहीं करते, पग ही चलते हैं, पैर ही चलते हैं।
जी, जी।
जैन साधु को आठवीं अजायबी भी गिना जाता है।
सर, क्या मुख्य वजह है वो लोग कहीं पे भी व्हीकल का यूज़ नहीं करते और अपने पाँव पे चलते, तो वो वजह क्या है?
जी। जी जी।
वो एग्जैक्टली नहीं मालूम सर।
भगवान महावीर ने यह शासन स्थापित किया और जब भगवान महावीर ने देखा कि अब मेरा अंतकाल नजदीक आ गया है और मैं इस संसार से विदा ले रहा हूं, तो ये जैन धर्म आगे कौन चलाएगा, ये जो सिद्धांत है वो लोगों तक, जन जन तक कौन पहुंचाएगा, क्योंकि ये सिद्धांत से ही हमारी आत्मा को मुक्ति मिलती है, ऐसा भगवान महावीर का मानना है।
जी,
तो वो लोगों तक कौन पहुंचाएगा?
हम्म
तो उन्होंने अपने जीते जी
हम्म
जैन धर्म की स्थापना की, जिसको हम शासन स्थापना बोलते हैं। वैशाख सुद ग्यारस को भगवान महावीर ने अपनी उपस्थिति में साधु साध्वी श्रावक श्राविका ऐसे करके चार लोगों को स्थापित किया और जो जैन साधु है, आचार्य भगवंत है, उनको जिम्मेदारी दी कि आपको यह शासन चलाना है।
जी, जी,
अब उन्होंने साधु की समाचारी रखी, साधु कैसे चलेगा?
जी,
जैसे आपने प्रश्न पूछा कि वो पैर ही क्यों चलते हैं, मैं आपको बता दूं कि जैन मुनि जो होते हैं वो जैना का पालन करते हैं। अब ये समझना पड़ेगा ये जैना क्या है। जैना यानी मेरे से किसी भी जीव की हत्या न हो।
Very nice.
हम व्हीकल में चलेंगे तो उससे जीव मरेंगे, इसलिए जैन साधु पैर से चलते हैं ताकि वो जीव हत्या से बच सके। जैन साधु का जो कपड़ा होता है पहनने का, वो केवल लपेटते हैं, कभी कोई टेलरिंग वर्क नहीं होता है।
जी, सही बात।
जैन साधु कभी कोई टेलरिंग शॉप में जाके कि भाई मेरे लिए कपड़े सिलाओ, वो केवल एक ही कर, एक ही कलर पहनते हैं, सफेद, यानी कि कोई फैशन नहीं।
जी,
अपने सर के जो बाल है वो खुद ही नोच लेते हैं, इसलिए उनको बार्बर की भी जरूरत नहीं पड़ती है। वो यानी कि वो पैसे अपने पास नहीं रखते हैं।
हम्म।
जैन साधु की समाचारी है, जैन मुनि के पास पैसे नहीं होते हैं। आप किधर भी जाओ फ्लाइट में आपको कोई मिल जाएगा, दूसरे साधु संत मिलेंगे, लेकिन जैन संत मुसाफरी में कभी भी इसका उपयोग नहीं करते हैं।
हम्म।
अब देखो कि इसको इसीलिए अजायबी कहा जाता है कि उनको किसी की जरूरत ही ना पड़े, क्योंकि उनको, उन्होंने जो पांच महाव्रत लिए हैं उसमें सबसे पहला महाव्रत है वो अहिंसा का।
हम्म। हम्म।
वो किसी भी प्रकार से हिंसा ना हो। उनके हाथ में एक डंडासन जैसा रहता है, नीचे उसके नीचे मुलायम सी वो रसी दत्तियां बनी होती है।
जी, गादी जैसे। जी,
रात को भी अगर वो जाग गए और उनको अपना पड़खा ऐसे घुमाना है तो वो पहले उनके हाथ में जो ओगा होता है उससे ये ऐसे प्रमाजेंगे ताकि अगर कोई जीव आ गया हो और वो पलटे तो वो मर न जाए।
हाँ, हम्म।
रात को भी चलेंगे तो ऐसे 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 नीचे करते करते जाएंगे ताकि कोई जीव अगर चलता हो, अंधेरा हो, वो जैन साधु लाइट का भी उपयोग नहीं करते हैं, क्योंकि लाइट करोगे उसमें जीव की हिंसा होगी।
हम्म।
तो जैन धर्म जो है, जो भगवान महावीर ने बताया है, जैन साधु हमारे आचार्य रत्न सुंदर महाराज साहब, वो भी एक जैनाचार्य है, दिल्ली में उनका चातुर्मास था, तो टाइम्स ऑफ इंडिया के पत्रकार ने उनको पूछा था और दूसरे दिन हेडलाइन थी टाइम्स ऑफ इंडिया की, ए जैन sant has not taken bath for 45 years.
ओह।
Jain साधु जिस दिन से दीक्षा लेता है उस दिन से वो स्नान नहीं करता है। अपने कपड़े भी वो इतने एक लोटा पानी में ही वो अपने सारे कपड़े वस्त्र जो है उसको धो देता है। वो जो टॉयलेट जाने के लिए या ऐसे तो ओपन में ही ऐसी जगह जहां पे किसी जीव की हिंसा ना हो। वो जो पेशाब भी करते हैं, मातृ जिसको बोलते हैं हमारी भाषा में, वो भी किसी पात्र में, क्योंकि उसका फोर्स से भी कोई जीव की हिंसा हो सकती है।
जी,
तो किसी पात्र में लेके फिर वो जगह को देखेंगे और वहां से धीरे से ऐसे छिड़क देंगे।
हम्म।
इस प्रकार की साधु की समाचारी भी जैन धर्म में भगवान महावीर ने बताया।
हम्म।
हर एक कार्य करो उसमें जीव हिंसा भूल से भी न हो, इतनी उनको काळजी लेने का काम ये भगवान महावीर ने बताया है। तो आज के वर्तमान के समय में क्यों जैनिज्म यानी कि भगवान महावीर के उपदेश क्यों रेलेवेंस है? तो आज जल की समस्या है, सब लोग अगर अपनी जरूरियात के हिसाब से पानी का उपयोग करेंगे तो जल की समस्या समाप्त हो जाएगी।
जी।
जैन लोग पानी उबाल के पीते हैं। आज जितने भी सारे रोग जो है वो आते हैं उसमें 80-90% पानी का दोष होता है।
हम्म।
पानी में गड़बड़ यानी कि आपके स्वास्थ्य में गड़बड़।
हम्म।
तो जैन साधु होते हैं वो हमेशा उबाला हुआ ही पानी लेते हैं।
हम्म।
हम श्रावक, मेरी माताजी आज 86 ईयर ओल्ड है, वो भी पानी मैंने कभी भी उनको उबाला हुआ पानी के अलावा पानी पीते नहीं देखा है।
हम्म। अरे।
तो मेरे घर में भी हमेशा उबाला हुआ ही पानी पीते हैं।
वेरी गुड।
ऐसे यानी कि अब आप देखो ये पानी का विषय हो गया। अब ये क्लाइमेट चेंज आता है, हम वनस्पति को काटते हैं, क्यों काटते हैं? ये सारा जो विकास के नाम पे हम वनस्पति यानी कि हमारा जीवन उसके ऊपर है। हम जो श्वास निकालते हैं वो उसका जीवन है, वो श्वास निकालते हैं वो हमारा जीवन है। अगर वनस्पति नहीं है तो हम नहीं रहेंगे।
नहीं है।
तो वनस्पति काय को हमने हमारे धर्म में बहुत बड़ा सम्मान दिया गया है। हमारे में ये बात बताते हुए भगवान महावीर ने कि अगर आप वनस्पति की रक्षा करोगे तो आपका जीवन बचेगा।
सही।
आप कुछ भी करो, आज, आज, आज अभी जब क्लाइमेट इस प्रकार से बन रहा है तब बहुत सारे साइंटिस्ट लोगों ने ढूंढा है कि भाई अभी पेड़ की हत्या मत करो, उसको रखो, उसको काटना नहीं है। तो जितने भी ये, ये, ये धरती कंप आता है, मैंने एक संशोधन पढ़ा था न्यूज़पेपर में, जब यहाँ महाराष्ट्र में लातूर में धरती कंप आया था, महाराष्ट्र लातूर के नज़दीक ही बीरेन जी, उसके नज़दीक ही एक बहुत बड़ा कत्लखाना है, स्लॉटर हाउस।
जी। जी। हम्म। हम्म।
उसमें बेजान बहुत सारे पशुओं की बलि हो जाती है, उसको काट दिया जाता है, उसका जो चित्कार निकलता है उससे भी इस पे प्रभाव पड़ता है धरती पे, और इसीलिए धरती कंप आता है।
ओ। हम्म।
ऐसा भी जापान में भी एक स्टडी हुआ था, उसमें भी ये सारी बातें उभर के आई है।
जी।
यानी कि भगवान महावीर ने जो एक लाइन में सिद्धांत दिया है, live and let live others, आप भी जियो और दूसरे को भी जीने दो।
दूसरे को भी। सही बात।
अगर ये आप दूसरे को, दूसरे की लाइफ को भी अधिकार दो, किसी का जीवन छीनना ये हमारा अधिकार नहीं है।
हम्म।
हम उसको कष्ट नहीं देंगे, हम अपना रास्ता निकाल के कर लेंगे, तो कोई जीव भी हमें हिंसा नहीं करता है। हम हिंसा करते हैं, मांस मदिरा लेते हैं, तो ये क्रोध हमारे में अठारह पापक स्थान दिखाए गए हैं।
हम्म।
अठारह पापक स्थान से अगर आदमी मुक्त हो जाता है तो वो जीवन बहुत अच्छी तरह से देख सकता है, जी सकता है।
जी।
इस प्रकार का भगवान महावीर ने जो उपदेश दिया है वो वर्तमान समय में बहुत ही स्तुत्य है।
Very nice. मित्रों, जैसा ही जैनों के रूल्स और रेगुलेशन की बात हुई, कई सारे वर्ण है, कई सारे रूल्स है, तो ये तरह से ये लोग फॉलो करते हैं। सर, बात की जाए धर्म के धर्मगुरु, अ, बोल सकते हैं कि सर्वधर्म है, यानी अलग-अलग जे, जो बोलते हैं कि धर्म के गुरु आने वाले, कौन से कौन से धर्म गुरु वहां पे आने वाले?
जी। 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 जी बीरेन जी, मैं आपको बता दूं, सबसे पहले जैन धर्म से वर्तमान गच्छाधिपति आचार्य श्रीमद विजय धर्मधुरंधर सूरीश्वर जी महाराजा अपने विचार रखेंगे। जो जम्मू कश्मीर के डॉक्टर करण सिंह है, जो राजनेता है, वो भी अपने विचार रखेंगे। आर्य समाज से सोमपाल जी शास्त्री, जो कि पूर्व कृषि मंत्री है और प्लानिंग कमीशन के भी वो सदस्य रहे हैं। बौद्ध धर्म को रिप्रेजेंट करने के लिए रिनचेन लाहो, वो सदस्य है माइनॉरिटी कमीशन के। उसके बाद में मुस्लिम समुदाय से फतेहपुरी मस्जिद के शाही इमाम डॉक्टर मुफ्ती मुकर्रम अहमद जी आने वाले हैं। क्रिश्चियन यानी कि ईसाई धर्म से अनिल जोसेफ थॉमस क्यूटो जी, वो बिशप है, वो आने वाले हैं। उसके बाद में जो बौद्ध के लाम्हा जिसको बोलते हैं, बेनरल डॉक्टर येसे दारूमल जी आने वाले हैं, जो तिब्बत हाउस से आएंगे। स्वामी सर्वलोकानंद जी जो रामकृष्ण मिशन से है। बुध, बुहाई धर्म से डॉक्टर ए के मर्चेंट आने वाले हैं, जो कि temple of understanding India foundation से है। यहूदी धर्म से रब्बी इजेकल इसहाक मालेकर आने वाले हैं। उसके बाद में जो उर्मिला दीदी है ब्रह्मा कुमारी से आएगी। पारसी धर्म के लिए डॉक्टर सनाज कामा आने वाले हैं। और उसके पश्चात सूफी संत, सूफी राज संत आने वाले डॉक्टर धर्मचंद तीर्थंकर महावीर यूनिवर्सिटी से आने वाले हैं। और बड़ौदा से मुझे दीपक शाह करके आमंत्रण दिया गया है। इतने लोग इस राष्ट्रीय धर्म परिषद में भगवान महावीर के उपदेशों की क्या आवश्यकता है उस विषय पर अपने विचार रखेंगे। मैं अंत में एक लाइन भजन के तौर पे हम लोग गाते हैं, वर्तमान को वर्धमान की आवश्यकता है।
जी जी जी।
वर्धमान यानी कि भगवान महावीर का जब वो बचपन में थे तब उनका नाम वर्धमान था, वर्धमान स्वामी।
जी।
इसलिए हम लोग ये भजन हमेशा गाते हैं, वर्तमान को वर्धमान की आवश्यकता है। और ये लड़ती झगड़ती जो दुनिया है उसको एक दिन भगवान महावीर के मार्ग पे जाना ही पड़ेगा। उस मार्ग पे चलेगो तो ये जो झगड़ा है, जो टंटा फसाद है, जो खूना मरकी है, ये एक दूसरे का जीव लेने वाली बात है, इससे हमको निजात मिलेगा और लोग शांति से स्ट्रेस फ्री जिंदगी जी सकेंगे।
जी,
इस प्रकार का भगवान महावीर ने उपदेश दिया है।
खूब खूब आभार सर। हमारे साथ दीपक सर ने जो भी माहिती इन्फॉर्मेशन दी वो रिलेटेड दिल्ली की थी। दिल्ली में एक सर्वधर्म बड़ा सा कॉन्फ्रेंस होने वाला है, उसमें गेस्ट की तरह से, गेस्ट की ओर से दीपक सर को इनवाइट किया है। सर, स्पार्क टुडे की टीम आपको शुभेच्छा दे रही है कि वहाँ पे जाके आपका बहुत बड़ा परफॉर्मेंस है।
जी, Thank you.
भगवान महावीर का जीवन चरित्र है, वहाँ पे एक निर्देशन किया जाएगा और किस तरीके से, किस तरीके का लाइफ we should live, कैसा जीना है, वो सब भी तरह के अलग-अलग धर्मगुरु है वो निवेदन करेंगे, वो एक अपना इन्फॉर्मेशन देंगे। तो अगले दिनों में ऐसा ही, अ, दीपक सर प्रगति कर सको, ऐसी Spark Todaynews आपको शुभेच्छा देता है।
जी जी, Thank you.
Cameraman Amit के साथ मैं बीरेन, Spark Todaynews के लिए।
भाग्यवानों, आपसे एक बात कहना चाहता हूं। श्रमण भगवान महावीर स्वामी जी के उपदेशों को, संदेशों को, निर्देशनों को सुनने के लिए केवल नर नारी साधु साध्वी ही नहीं, बल्कि देव देवियां और पशु पंछी भी आते थे, एक साथ में बैठते थे। परमात्मा जो कुछ भी बोलते थे स्वतः सुनने वालों की भाषा के रूप में उनके भाव परिवर्तित स्वतः हो जाते थे। यह परमात्मा की वाणी की एक अपने आप में अनूठी शक्ति है। परमात्मा की वाणी को सुनने के लिए पशु पंछी हर एक नर नारी इतना ही नहीं, केवल उनको मानने वाले हों ऐसा कोई जरूरी नहीं था। उनके विरोधी विचारों वाले व्यक्ति भी आकर के परमात्मा की देशना सुनते थे और परमात्मा सबके लिए बोलते थे। कारण केवल इतना, इन सभी जनों के आने के पीछे सभी जन परमात्मा की वाणी में आत्मसुख, आत्मविकास पाते थे। एक दूसरे के प्रति किस तरीके से जीना है, किस तरीके से हमारा व्यवहार एक दूसरे के प्रति हो, जिसके कारण से हम सब आत्मविकास साध सकें। साधना के सूत्र, आराधना के सूत्र, जीवन जीने के सूत्र, जीवन जीने की कला, एक जीव का दूसरे जीव के प्रति कैसा व्यवहार और ऐसा व्यवहार क्यों, उससे होने वाले लाभ और नुकसान, इन सब की चर्चा परमात्मा विशद रूप से करते थे। बैठने वाले श्रोता सभी जन मंत्र मुग्ध बनकर के सुनते थे। उस समय जितनी उनकी जरूरत थी, आज की तारीख में भी उतनी तो क्या उससे भी ज्यादा जरूरत है। जिनकी वाणी में पशु पक्षियों की समस्याओं का समाधान, नर नारियों की समस्या का समाधान, देव देवियों की समस्या का समाधान, सामान्य से लेकर के विशिष्ट, साधारण से लेकर के असाधारण, सभी जीवों की समस्या का समाधान था। ऐसी जिनवाणी के संदर्भ में एक विषय रखा गया है जिसे सुनने के लिए आप आमंत्रित हैं। इतना ही नहीं, जिस तरीके से श्रमण भगवान महावीर स्वामी जी के विषय में अन्य धर्मावलंबी भी क्या क्या विचार रखते हैं, उनके जीवन के विषय में, उनके उपदेशों के विषय में किस किस तरीके से समाधान ढूंढते हैं, किस किस ढंग से आज की समस्याओं में श्रमण भगवान महावीर स्वामी जी के वचनों के अनुसार समाधान क्या हो सकता है, इसके विचार विमर्श के लिए एक छोटी सी धर्म सर्वधर्म संगोष्ठी का आयोजन रखा गया है और स्थान है India International Centre, Max Muller Marg, Lodhi Estate, New Delhi. यहां आप जरूर आइए। समय है दस बजकर के यह सभा प्रारंभ हो जाएगी, जिस सभा में सभी धर्माचार्यों को और इतना ही नहीं धर्मों के प्रतिनिधियों को भी बुलाया गया है और उस आहूत बुलाए गए विशिष्ट वक्ताओं में आपको नाम देना चाहता हूं डॉक्टर करण सिंह जी, Archbishop Anil Joseph Thomas Kutto, Shri Sompal ji Shastri, Shahi Imam doctor Mufti Mukarram Ahmad, Swami Sarvalokanand ji, Gyani Jai Kishan Singh ji, venerable doctor Geshe Dorji Damdul, Sufi Shri Rajji Jain, professor जो कि बड़ौदा के हैं, Gujarat से भी हम लोगों ने आमंत्रित किया है, उत्तर प्रदेश से भी आने वाले हैं, Gujarat बड़ौदा नगरी से प्रोफेसर श्रीमान दीपक जी जैन और उत्तर प्रदेश से श्रीमान धर्मचंद जी जैन इत्यादि। इस रीति से ये तो मैंने केवल चार पांच नाम ही गिनाए हैं, इसके अतिरिक्त और भी अन्य धर्मावलंबियों को भी आमंत्रण और जैन आराधक, साधक, मुनियों, सबको, साध्वियों, श्रावकों और श्राविकाओं को भी आमंत्रण। प्रोग्राम में देवाधिदेव श्रमण भगवान महावीर स्वामी जी की दिनांक 27 को 10 बजे प्रातःकाल 10 बजे एक सुंदर भगवान श्री महावीर स्वामी जी के जीवन चरित्र पर आधारित चित्रों की प्रदर्शनी होगी। उसके लिए याद रखिए दिनांक 27/12/2023। और जो सर्व धर्म संगोष्ठी का आयोजन है उसके लिए दिनांक है 28/12/2023, जिसमें कि अन्य अन्य स्थानों के भी प्रकांड अधिकारी जनों को बुलाया गया है। आप सभी जनों को भी आमंत्रण, आमंत्रण, आमंत्रण।